नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है CivilPlusIT techno. Video में हम डिस्कस करेंगे कि आप एक्सेल पर कैसे estimate निकाल सकते हैं विथ ड्राइंग के साथ में। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने पहले से एक्सेल खोल रखा है, ये मैंने कुछ चीज़ें डाल रखी हैं इसमें estimate के पहले से प्रिपेयर किया हुआ। मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा कि आप कैसे एग्जीबिशन से लेके brick work तक और कैरेज कैसे यूज़ कर सकते हैं और कैसे उसे आसानी से निकाल सकते हैं। इसके साथ ही मैंने आपकी हेल्प के लिए और आपकी समझ के लिए यहाँ पे एक पहले से ही पीडीएफ तैयार कर रखा है जो कि मेरे प्लान का है, जिस पे मैं आज estimate निकालना आपको सिखाऊंगा कि आपको कितना इसकी एग्जीबिशन करनी है, कितनी फाउंडेशन करनी है एरिया के हिसाब से, और आपको कितना brick work करना है। तो दोस्तों ये आप पीडीएफ देख पा रहे हैं, यहाँ पे इनकी मैं डायमेंशन मेंशन कर रखी है। ये मेरे पास five point five metre into four metre का है, जिसमें कि हमारे पास इसकी लेंथ साढ़े पाँच मीटर की है और चौड़ाई चार मीटर की है। हाइट हम इसकी तीन मीटर लेंगे। और ये आपके पास यहाँ पे एग्जीबिशन और फाउंडेशन का ये एक सेक्शन दिखाया हुआ है, जो कि हमने यहाँ पे इसकी जो एग्जीबिशन हमने करनी है वो विड्थ है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट एट मीटर, जो कि हमने लीन डाली हुई है सी सी एक छः बारह की, जो नीचे आपको आराम से दिख रही है। और इसकी हाइट हमने ली हुई है ये हमारे पास zero point two five metre, जो कि ऑलमोस्ट चार इंच के लगभग है हमारे पास। इसमें हमने प्लेन सीमेंट डाला हुआ है एक चार आठ की रेशियो से, जिसकी विड्थ हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सिक्स मीटर है और हाइट हमने ली हुई है zero point four five metre. तो उस हिसाब से इसकी टोटल हाइट हमारी बनती है सात मीटर। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमने ग्राउंड लेवल से ऊपर इसका फिर से पीसेस ली हुई है एक चार आठ की, जिसकी हमारे पास विड्थ पॉइंट फाइव मीटर है और हाइट हमारे पास चार मीटर है। तो यहाँ पे ये ब्रिक का क्रॉस सेक्शन है, जिसकी नौ इंच की वॉल लगाई हुई है, जिसको मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो zero point two three metre बनती है दोस्तों। तो चलिए हम यहाँ पे अपना एक्सेल खोलते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं कि आप कैसे इजीली एक्सेल पे कुछ फार्मूले यूज़ करके और आइटम्स लिख के, कोड लिख के आप कैसे इजीली यहाँ पे अपना estimate प्रिपेयर कर सकते हैं, जो भी आप कंस्ट्रक्शन में यूज़ करना चाहते हो।
दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने एग्जीबिशन के लिया हुआ है ये excavation foundation and trenches etcetera in earth work, lift up to one point five meter and stacking the excavated earth up to a lead of twenty meter in pick work and jump work. दोस्तों यहाँ पे हमारे पास, जैसा कि आप मैप में देख पा रहे हैं कि हमारे पास एक लॉन्ग वॉल है, एक शॉर्ट वॉल है। लॉन्ग वॉल की विड्थ डायमेंशन हमारे पास साढ़े पाँच मीटर है और शॉर्ट वॉल की हमारे पास चार मीटर है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने लॉन्ग वॉल जो ली हुई है उस लॉन्ग वॉल के अकॉर्डिंगली हमारे पास यहाँ पे दो लॉन्ग वॉल आ गई और हमारे पास साढ़े पाँच मीटर की हाइट थी, जो कि हमारे पास ये सिक्स पॉइंट ज़ीरो सेवन कैसे बनी है वो आपको मैं अभी यहाँ पर करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, हमने फाइव पॉइंट फाइव पे यहाँ पे ऐड करना होता है। ये हमारे पास फाइव पॉइंट फाइव आ गया मीटर, इसमें हम ऐड करेंगे जो हमारे पास एग्जीबिशन हमने जो टोटल करनी है। यहाँ पे आपने हमेशा ध्यान रखना है कि आप ये एग्जीबिशन के लिए कर रहे हैं तो टोटल जो आपकी विड्थ होगी वो आपने यहाँ पे ऐड करनी है और विड्थ अपने पास है यहाँ पर पॉइंट ज़ीरो एट मीटर। तो दोस्तों हम पूरी टोटल विड्थ कैसे ऐड करते हैं तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो वॉल है हमारे पास ये लॉन्ग वॉल के लिए, तो इसमें हमने क्या करना है, जो हमारे पास ऊपर brick work के लिए दिया हुआ है dimension zero point two three metre, इसको हमने माइनस करना है फाइव पॉइंट फाइव में से, और उसके अलावा हमने हाफ लॉन्ग वॉल के लिए और हाफ हमने सेकंड लॉन्ग वॉल के लिए पॉइंट ज़ीरो फोर मीटर और पॉइंट ज़ीरो फोर मीटर यहाँ पे ऐड करना है। दोस्तों यहाँ पे हम जब अपना point two three point two three minus करते हैं और हम यहाँ पे प्लस करेंगे पॉइंट फोर एक वॉल के लिए प्लस पॉइंट फोर दूसरी लॉन्ग वॉल के लिए, और जब हम इसको एंटर मारेंगे ये दोस्तों यहाँ पे पॉइंट नहीं लगा जिसकी वजह से हमारी वैल्यू वैल्यू गलत आ रही थी। ये पॉइंट लगा दिया और ये एंटर मारने पर हमारी वैल्यू ये आ गई दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये थी हमारे पास long wall. Same at is it, यहाँ पे हमने ये लॉन्ग वॉल थी हमारे पास और हमने यहाँ पे नीचे का जो देखने वैल्यू वो हमारे पास आएगी टू पॉइंट, ये जो हमारी फोर पॉइंट फोर मीटर थी इसको हमने क्या करना है, इसमें से हमने दोस्तों यहाँ पे फोर वैल्यू लेके उसमें से हमने पॉइंट टू थ्री माइनस करना है। उसके साथ ही हम दोस्तों यहाँ पे हमने ना शॉर्ट वॉल है, शॉर्ट वॉल के लिए हमें हमेशा यहाँ पे माइनस करनी पड़ती है वैल्यू। जितनी वैल्यू हम अभी ये जो ऊपर हमने वैल्यू यहाँ पे ऐड की थी वो भी हमें यहाँ पे माइनस करनी पड़ेगी, तो उसके अकॉर्डिंगली हमारे पास ये वैल्यू आएगी दोस्तों। हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, आप जब भी देखना है तो आप मैप का हमेशा ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ पे हमें जो वैल्यू दिख रही है वो ज़ीरो पॉइंट एट मीटर है। जब भी हम शॉर्ट वॉल के लिए या लॉन्ग वॉल के लिए लेंगे, यहाँ पे हम मेथड यूज़ कर रहे हैं centre to centre line method. तो दोस्तों जब भी हम लॉन्ग वॉल के लिए लेते हैं तो यहाँ से जो हाफ ऑफ एग्जीबिशन का होगा वो फर्स्ट लॉन्ग वॉल के लिए चला जाएगा, जो कि हमारे पास पॉइंट फोर मीटर है, और सेकंड लॉन्ग वॉल के लिए भी पॉइंट फोर मीटर हम यहाँ से पिक करेंगे, जिसकी वजह से हमारा जो हम ऐड करेंगे उसमें जो होगा वो होगा हमारे पास पॉइंट एट मीटर, जो कि इसमें आपको दिख रहा है। वैसे ही जब हम शॉर्ट वॉल के लिए इसका यूज़ करेंगे तो शॉर्ट वॉल में क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे जो पॉइंट नाइन इंच की जो वॉल आएगी हमारे यहाँ पर, ये वाली जो दिख रही है वो इसमें से माइनस होगी। उसके अलावा जो एग्जीबिशन के लिए हमारे पास जो ये एटी पॉइंट एट मीटर जो दिया हुआ है, यानी एटी सेंटीमीटर जो हमारे पास वैल्यू है, उसकी पूरी की पूरी half of first wall and half of second wall, जो कि हमारे पास पॉइंट ज़ीरो फोर और पॉइंट ज़ीरो फोर मीटर है, जिसके बाद हमारे पास वैल्यू आएगी ये दोस्तों टू पॉइंट नाइन सेवन। उसके बाद दोस्तों अब चलते हैं हम अपने सेकंड स्टेप पे। दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने प्लेन सीसी की हुई है जो कि हमारे पास एक छः बारह की है, जिसमें सीमेंट की रेशियो एक है और सैंड की छः और बारह हमने इसमें गेट डाले हुए हैं, जो कि aggregate forty M M nominal size के हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसमें जो लेंथ और विड्थ जो है इसमें वो सेम है, लेकिन इसमें हाइट हमारी अलग है। कि दोस्तों यहाँ पे देखिए हम जो लीन ली हुई है, मैं आपको मैप में दिखाता हूँ जो ड्राइंग बनाई हुई है। यहाँ पे देखिए ये जो ड्राइंग है हमारे पास, इसमें दिखा पा रहा हूँ मैं इजीली कि जो लीन है, जो सीसी हमें डाली है एक छः बारह की, उसकी जो हाइट है वो है हमारे पास zero point two five metre और विड्थ हमारे पास ज़ीरो पॉइंट एट मीटर है, जो कि हमने एग्जीबिशन में यूज़ की है। दोस्तों यहाँ पे देखिए हमने लॉन्ग वॉल के लिए दो लॉन्ग वॉल है हमारे पास, और ये जो विड्थ थी वो सेम एट it यहाँ पे आएगी जो हमने यहाँ पे आपको बताया था। उसके अलावा हमारे पास ये पॉइंट एट मीटर इसकी विड्थ आ गई है जो हम यहाँ पे आपको दिखा पा रहे हैं ड्राइंग में। उसके अलावा जो लीन की हाइट है वो यहाँ पर है हमारे पास zero point two five metre, जो सेम एट it जो यहाँ पे आपको दिख पा रही है। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमने इस पर फार्मूला लगाया हुआ है, देख लीजिए हमने इस पर इसलिए फार्मूला लगाया हुआ है। दोस्तों अगर आपको एक्सेल में कोई प्रॉब्लम है, आपको फार्मूला लगाने नहीं आते हैं या कैलकुलेशन में कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उसके लिए मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिससे आपको हेल्प हो जाएगी कि आप एक्सेल कैसे काम करते हैं या एक्सेल पे आपको काम करना मुश्किल पड़ता है तो उसके लिए मैं आपके लिए अलग से एक एक्सेल की वीडियो बना सकता हूँ। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं अपने तीसरे स्टेप पे। यहाँ पर हम ले लेंगे इसमें प्लेन सीसी, जिसमें हमने रेशियो यूज़ की है एक चार आठ की, जिसमें सीमेंट की रेशियो हमारे पास एक है और चार सेंट है और आठ ग्रेड्स हैं। इसमें हमने same at aggregates forty M M के लिए हुए हैं और शॉर्ट वॉल की वैल्यू इसमें दोस्तों कम हो जाएगी। वो कैसे कम होगी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे करके। दोस्तों यहाँ पे हम लेंगे फाइव पॉइंट फाइव जो कि हमारी actual out to out value है लॉन्ग वॉल की। इसमें हम दोस्तों माइनस करेंगे पॉइंट टू थ्री जो कि हमारी brick work की वॉल की थिकनेस है। उसके अलावा हम इसमें प्लस करेंगे zero point six metre. तो दोस्तों जब हम इसमें एंटर करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू आती है फाइव पॉइंट एट सेवन। वो कैसे आई दोस्तों, हमने पिछली बार लास्ट स्टेप में ऐड किए थे जो कि हमारे पास विड्थ थी ज़ीरो पॉइंट एट मीटर, लेकिन इस केस में जो हम पीसीसी यूज़ कर रहे हैं वो एक चार आठ की है और इसकी विड्थ जो है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सिक्स मीटर है और जिसकी हाइट हमारे पास है zero point four five metre. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए हमने जो वैल्यू ली हुई है उसकी जो हमारी वैल्यू आई है लेंथ लॉन्ग वॉल की वैल्यू ये आई है और जो विड्थ है वो अपने पास ये है, और यहाँ पे जो वैल्यू दिख रही है वो हमारे पास zero point four five metre है, जो हम इसको चेंज कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, same it is short wall के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हम फार्मूला लगा रहे हैं जो हमारे पास चार मीटर था उसमें से हम माइनस करेंगे पॉइंट टू थ्री मीटर और उसके अलावा फिर से माइनस करेंगे पॉइंट सिक्स मीटर और हमारे पास वैल्यू आएगी थ्री पॉइंट वन सेवन। देखो दोस्तों, हमने यहाँ पे point six metre add long wall में इसलिए किया था क्योंकि यहाँ से पॉइंट थ्री और पॉइंट थ्री मीटर जब दोनों को ऐड करते हैं तो पॉइंट सिक्स मीटर बनता है। सेम एट is जैसे हमने वहाँ पे ऊपर फर्स्ट स्टेप में किया था जिसमें हमने किया था point four metre plus point four metre add, जिससे हमारा पॉइंट एट मीटर हमने टोटल उसमें ऐड किया था। वैसे ही सेम लॉन्ग वॉल में ये किया था हमने, उसके अलावा शॉर्ट वॉल में हमने इसमें माइनस किया था। दोस्तों आपको एक बात हमेशा याद रखनी है, जब भी आप शॉर्ट वॉल के लिए कैलकुलेशन करें तो याद रखिए कि आपको इसमें से सब चीज़ें माइनस करनी है। लेकिन ये मेथड है centre to centre line method. Centre to centre line method में हमने लॉन्ग वॉल में हमेशा जो अपनी नाइन इंच की वॉल होती है वो माइनस करनी होती है। उसके अलावा जो भी एग्जीबिशन की विड्थ होती है या फिर हम पीसीसी यूज़ कर रहे होते हैं या लीन यूज़ कर रहे होते हैं तो उसकी जो टोटल विड्थ होती है वो हमें वहाँ पे ऐड करनी होती है। और इसी केस में जब हम शॉर्ट वॉल के केस में जाते हैं तो उसमें हमें नाइन इंच की वॉल वो भी माइनस करनी होती है। उसके अलावा जो एग्जीबिशन की विड्थ है वो भी टोटल माइनस करनी होती है, half of one side and half of other side. तो टू साइड्स या टू लॉन्ग वॉल और टू शॉर्ट वॉल की हमें दोनों तरफ की हाफ हाफ ऐड करके उसको माइनस करना होता है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारी जो हाइट है वो है पॉइंट फोर फाइव। जैसे कि आप दोस्तों इस मैप में देख पा रहे हैं, हमारे पास ये रही हाइट पीसीसी एक चार आठ के लिए, जिसमें एक सीमेंट है, चार सैंड और आठ एग्रीगेट्स डाले हुए हैं। उसके अलावा दोस्तों जो हमने सेम पीसीसी डाली हुई है वो हमारे पास अबव ग्राउंड लेवल वॉल के लिए भी है और below ground level short wall के लिए भी है। दोस्तों देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये हमारा ग्राउंड लेवल है। ये जो लाइन है ये हमारा ग्राउंड लेवल को रिप्रेजेंट करती है और इससे ऊपर जो भी कंस्ट्रक्शन वर्क होगा वो अबव the ground level होगा। तो यहाँ पे हमने ये पीसीसी यूज़ की दोस्तों एक चार आठ के सेम एडिस जो हमने नीचे यूज़ किए, लेकिन इसकी जो विड्थ है यहाँ पे पॉइंट फाइव मीटर दोस्तों दिखाई हुई है हमने। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट फाइव मीटर को क्या करना है, हमने सेम जो पिछले फार्मूला लगाए हैं उसी हिसाब से हमने इसको फिर से करना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमने इक्वल टू लगाना है फार्मूले के साथ में फाइव पॉइंट फाइव और इसमें से हम माइनस करेंगे टू पॉइंट टू थ्री और उसके अलावा हम इसमें प्लस करेंगे फिफ्टी पॉइंट फाइव, जो कि हमारी वहाँ पे above the ground level width है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी वैल्यू आ रही है point five point seven seven. ठीक है दोस्तों, सेम it is जो हमें यहाँ पे करना है चार four minus point two three minus, दोस्तों ये हमेशा याद रखना है शॉर्ट बॉल में आपको सभी वैल्यू माइनस करनी है। यहाँ पे दोस्तों हमेशा इक्वल टू लगाइए, अगर आपको अपने फार्मूले को रन करना है तो आपको इक्वल टू लगाना ही होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारी थोड़ी वैल्यू वेरी कर रही है, तो इसको हम यहाँ से चेंज कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, होपफुली आपको समझ आ रहा होगा जो मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे।
दोस्तों इसी के साथ हम अपने अगले स्टेप पर चलते हैं जो कि हमारे पास चार नंबर है। इसमें दोस्तों हम brick work के बारे में बताएंगे। दोस्तों देखो इसमें brick work using common, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, common burnt burnt clay building bricks in foundation and plinth in cement mortar. दोस्तों यहाँ पे हमने एक छः की रेशियो यूज़ की है brick work के लिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारे पास है लॉन्ग वॉल और ये है शॉर्ट वॉल। यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि दो हमने लॉन्ग वॉल लिए हैं, दो शॉर्ट वॉल हैं जो कि एटीटीज हमारे पास हैं। और यहाँ पे जो विड्थ है वो नाइन इंच है जो कि हमारी मीटर में बनती है zero point two three metre. और यहाँ पे हाइट मैंने एवरेज ली हुई है इसकी टू एट फाइव मीटर। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे हमारी शॉर्ट वॉल की वैल्यू ये बनती है। तो मैं आपको बता देता हूँ, जब भी आपने brick work use करना है दोस्तों तो लॉन्ग वॉल की जो आपकी लेंथ होगी वो एट it is same रहेगी। जैसे कि यहाँ पे मैंने फाइव पॉइंट फाइव मीटर की ली हुई है, तो लॉन्ग वॉल की जो विड्थ है और जो लेंथ है वो सेम रहेगी। लेकिन शॉर्ट वॉल में हम क्या करेंगे दोस्तों, शॉर्ट वॉल में हमने, क्योंकि जो हमारी लॉन्ग वॉल है वो यहाँ तक कवर कर रही है, इसको ये पूरा ये कवर कर लेगी, इसको कवर कर लेगी, उसके अलावा यहाँ से वो इसको कवर कर लेगी, जिससे क्या होगा जो शॉर्ट वॉल की वैल्यू है वो zero point two three metre both side से कम हो जाएगी, जो कि हमें शॉर्ट वॉल में कट करना पड़ेगा। दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारे पास five point five long wall के लिए एटीटीज है, सेम है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास चार मीटर होनी चाहिए थी, वहाँ पे हमारे पास three point five four metre है। दोस्तों ये कैसे है ये आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों हमारे पास चार मीटर है टोटल हमारे पास लेंथ, और ये हम इसमें से माइनस करेंगे point two three of one side wall and point two three of other side wall. दोस्तों जब हम इसको हम ऐड करेंगे तो हमारे पास three point five four metre, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास नाइन इंच की वॉल है और मीटर्स में इसको कन्वर्ट करें तो zero point two three metre बनती है, और हाइट ले रहे हैं यहाँ पे टू एट फाइव मीटर। ठीक है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आप मैप में देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमने एक डोर लिया है। डोर का साइज़ अपने पास है one point two five metre into two metre height हमने डोर की ली हुई है, और विड्थ हमारे पास one point two five metre है, जो कि हमने brick work में इसकी डिडक्शन की हुई है। एक डोर है हमारे पास, उसकी विड्थ ये है, हाइट थिकनेस ये है और हाइट इसकी ये है दोस्तों।
आपकी टोटल क्वांटिटी ये आती है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो हम ये estimate बना रहे हैं, जो मैं आपको ये प्रिपेयर करके दिखा रहा हूँ, ये एक काउ शेड है जिसके लिए हमने ऊपर इस पे जी आई शीट्स का यूज़ किया हुआ है। तो दोस्तों जी आई शीट के यूज़ करने के लिए यहाँ पे देखिए हमने एक प्रॉपर लाइनें लिखी हुई हैं, providing corrugated G I sheets roofing fix with galvanized iron J और L hooks bolt and nut eight millimeter eight millimeter और diameter with bitumen and G I limpet washer filled with white and lead complete excluding the most cost of purlin rafter and trusses zero point six three millimeter thick sheet। दोस्तों इसमें सारी डेफिनेशन बताई हुई है कि आपके इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है, जो भी यहाँ पे रेट्स लगाए हैं या जो भी चीज़ें यहाँ पे दिखाई हुई है उसमें सब कुछ ये ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो आप इसको एक्स्ट्रा इंक्लूड ना करें। अगर आप ये डेफिनेशन लेते हैं अपनी जी आई शीट्स के लिए या जो भी आप ऊपर रूफिंग डाल रहे हैं उसको थोड़ा ध्यान से लें। दोस्तों देखिए हमारे पास जो एक एक्चुअल जो आउटर टू आउटर हमारे पास डायमेंशन है वो देखिए ये है हमारे पास, लेकिन हम यहाँ पर सेंटर लाइन मेथड यूज़ कर रहे हैं तो ये हमारे पास फाइव पॉइंट फाइव है और चार मीटर है, क्योंकि हमने यहाँ पे सेंटर लाइन मेथड यूज़ किया है जो कि हमारे आउटर टू आउटर बनता है। लेकिन एग्जीबिशन के लिए हमें यहाँ से थोड़ी सी विड्थ एक्स्ट्रा ऐड करनी पड़ती है। दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं ये हमारे पास इस वॉल की थिकनेस है जो कि यहाँ पे ऊपर मेंशन भी है दोस्तों। ठीक है, तो एग्जीबिशन करते हैं तो हमें जो कुछ पार्ट है वो इस वॉल के अंदर आता है और कुछ पार्ट इस वॉल के बाहर आता है, जो कि हमें इसमें से लॉन्ग वॉल में ऐड करना पड़ता है और शॉर्ट वॉल में उसको माइनस करना पड़ता है। तो दोस्तों आप वो चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ कि आपने लॉन्ग वॉल में कैसे ऐड करना है कुछ पोर्शन और कैसे माइनस करना है एग्जीबिशन के लिए, जो भी आपने एग्जीबिशन किया है या फाउंडेशन के लिए जो आपने एग्जीबिशन की है। ठीक है दोस्तों, तो जी आई शीट्स के लिए आपको सिंपली क्या करना है, जो आपके पास एरिया है आपको उसको मल्टीप्लाई कर देना है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो ये अपना आर पी एम में आ जाएगा। यहाँ पे देखिए बाईस मीटर हमारे पास आ गया है, अवेलेबल है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा हमारे पास फिलिंग के लिए दोस्तों अगला स्टेप हमारे पास है फिलिंग के लिए कि excavation in earth work and filling in fifteen centimetre layers in foundation plinth including ramming. Ramming दोस्तों आपको पता है क्या होता है, जब हम हैवी लोडर से इसको रैम करते हैं या फिर उसको एज ए रूलर की तरह यूज़ करते हैं, जिससे कि हमारा जो फ्लोर है या जहाँ पे हमने एक्सकेवेशन की है और उसको जब फिल कर देते हैं उसको उसके ऊपर जब हम रोड रोड चलाते हैं जिससे वो फिक्स हो जाता है, पक्का हो जाता है, उसको रैमिंग कहते हैं। हम उसको वाटरिंग करेंगे and consolidated up to a lead of twenty metres and lift up to one point five metres. तो दोस्तों यहाँ पे ट्वेंटी मीटर्स तक हम उसको कंसोलिडेट कर सकते हैं, वाटरिंग कर सकते हैं और हमें यहाँ पे जो भी अपना मटेरियल है जो उठाना है यहाँ से या उसको शिफ्ट करना है वो वन पॉइंट फाइव मीटर तक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, उसके लिए हमने क्या किया है, देखिए यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आई है four point six seven and three point one seven. दोस्तों ये वैल्यू हमारे पास कैसे आई है, इसके लिए हम आपको दिखाते हैं मैप में। दोस्तों ये जो अपना ग्राउंड लेवल दिख रहा है आपको यहाँ पे, जो ये लाइन रिप्रेजेंट करती है ग्राउंड लेवल को, इसके ऊपर जो हमारे पास है ज़ीरो पॉइंट फोर मीटर, यहाँ से लेके हमें अपने नेक्स्ट जो शॉर्ट वॉल होगी वहाँ इसको हमें यहाँ पे फिलिंग करनी है। तो दोस्तों फिलिंग के लिए हमने सिंपल फार्मूला यहाँ पे लगाया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए हमारे पास वैल्यू आई है फिलिंग के लिए फोर पॉइंट सिक्स सेवन और यहाँ पे हमारे पास थ्री पॉइंट वन सेवन। दोस्तों आप जैसा देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने इसमें से माइनस किया है three point three point three three, यहाँ पे हमारे पास ये माइनस किया गया है वैल्यू। तो वो कैसे माइनस की है वो दोस्तों आपको हम दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे हम लेते हैं फाइव पॉइंट फाइव माइनस, दोस्तों ये आपने हमेशा ध्यान रखना है एग्जीबिशन में कि तो जैसा कि आप मैप में देख पा रहे हैं हमारे पास ये वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट फाइव मीटर और हाइट अपने पास ये है। तो यहाँ पे हम करेंगे फिलिंग। तो फिलिंग करते वक्त हमें यहाँ पे ध्यान रखना है दोस्तों कि जो हमारे वैल्यू है वो हमारे पास है out of to out of five point five, इसमें से दोस्तों हमने माइनस करना है यहाँ पे पॉइंट टू थ्री मीटर। उसके अलावा हमने यहाँ पे माइनस करना है पॉइंट फाइव मीटर, तो हमारे पास वैल्यू आती है फोर पॉइंट सेवन सेवन। ठीक है दोस्तों, उसके साथ शॉर्ट वॉल के लिए भी हमने यहाँ पे क्या करना है कि शॉर्ट वॉल के लिए भी हमने यहाँ पे माइनस करना है four minus point three, same चीज़ें।
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा आएगा ये पॉइंट टू सेवन। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं हमारे पास ये आता है। दोस्तों ये ध्यान रखना है कि ये हमारे पास क्यूबिक मीटर आएगा। इसके जो यूनिट हमने यूज़ किए हैं, आप यहाँ क्यूबिक मीटर यूज़ किए हैं, ये इंजीनियरिंग वर्क में है या आर्किटेक्चर वर्क में नहीं है। तो इंजीनियरिंग हमेशा यूज़ करते हैं मीटर में, आर्किटेक्चर जो होते हैं वो इंचेस। और दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि जो आर्किटेक्चर्स होते हैं वो यूज़ करते हैं हमेशा, जो यूनिट यूज़ करते हैं वो होते हैं उनके इंचेस में और फीट्स में। लेकिन जो इंजीनियरिंग वर्क होते हैं दोस्तों, इंजीनियर्स मोस्टली यूज़ करते हैं अपने यूनिट्स जो होते हैं उनके वो मीटर्स में होते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैं क्यूबिक मीटर में यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन जो हम यहाँ पे जी आई शीट्स यूज़ कर रहे हैं वो आर पी एम में है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो हमारे पास brick work आएगा वो क्यूबिक मीटर में आएगा। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं क्यूबिक मीटर में हमने यहाँ पे यूज़ किया है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो हम यहाँ पे शटरिंग प्रोवाइड करेंगे, हमारे पास जो ये लास्ट ऑप्शन है, हमारे पास जो लास्ट स्टेप है वो है शटरिंग का। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है providing from form work with steel plates lifted with angle iron fourteen to forty into five M M for a wall. दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे मैप में। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो लास्ट में हमने लीन ली हुई है पच्चीस सेंटीमीटर की और zero point two five metre की हाइट के, और ये ज़ीरो पॉइंट एट मीटर इसकी जो विड्थ है हमारे पास, और जो इसकी जो रेशो है एक छः बारह की। दोस्तों यहाँ पे हमारी इतनी टोटल एग्जीबिशन होगी, लेकिन एग्जीबिशन के बाद ही जो हम लीन डाल देंगे उसके बाद जो हम यहाँ पे अपने ऊपर दूसरी स्टेप जो पीसेस डाल रहे हैं एक चार आठ के, इसके लिए दोस्तों हमें यहाँ पे शटरिंग प्रोवाइड करनी पड़ेगी। शटरिंग से क्या होगा, इसको शेप देनी पड़ेगी। अगर ये शटरिंग प्रोवाइड नहीं करेंगे तो ये फैल जाएगा, इसकी विड्थ पूरी की पूरी पॉइंट एट मीटर में आ जाएगी। तो दोस्तों हमें यहाँ से लेके अब ऑफ the ground level तक शटरिंग प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो शटरिंग के लिए दोस्तों हमें सिंपल ध्यान देना है कि हमें लॉन्ग वॉल एट आउटसाइड के लिए जो शटरिंग होगी वो मैक्सिमम जो हाइट हमने दे रखी है अपने, जो कि हमने ई फोर में दे रखी है, ई फोर्टीन में सॉरी, तो ई फोर्टीन हमारे पास ये है वैल्यू। ठीक है दोस्तों, और शॉर्ट वॉल एट आउटसाइड, दोस्तों शॉर्ट वॉल एट आउटसाइड के लिए हमने वैल्यू दे रखी है यहाँ पे ई फिफ्टीन में। दोस्तों ये वैल्यू हमारे पास है ई फिफ्टीन में, और उसके अलावा हमने यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो फाइव मीटर इसमें ऐड किया गया है। दोस्तों पॉइंट ज़ीरो फाइव मीटर हमने इसमें ऐड क्यों किया है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो हमने हमारे पास जो वैल्यू है आउटर साइड पे, तो ये हमारे पास है दोस्तों जो आउटर के लिए अलग से है, लेकिन जब शॉर्ट वॉल के लिए हम यूज़ करते हैं दोस्तों तो जो वैल्यू यहाँ पे बनेगी उसकी क्या होगी, जो जो point two five metre plus यहाँ से छोड़ेंगे और plus two point zero point two five metre यहाँ से प्लस करेंगे तो हमारे पास जो भी वैल्यू प्लस होगी वो आएगी ज़ीरो पॉइंट फाइव। ठीक है दोस्तों, तो वो हमने यहाँ पे इसमें शॉर्ट वॉल में ऐड की गई है। और ये वैल्यू जो हमने ली है ई फिफ्टीन, ई फिफ्टीन हमने दोस्तों यहाँ से ली हुई है, जो कि हमारा थर्ड स्टेप था प्लेन कंक्रीट सीमेंट वर्क में एक चार आठ की जो हमने रेशियो ली है दोस्तों, ये वहाँ का था। ठीक है दोस्तों, वैसे ही हम लॉन्ग वॉल एट इनसाइड लेंगे यहाँ पे, तो ये भी हमारी वैल्यू यहाँ से ली गई है। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में आपको बता चुका हूँ। और same it is short wall at inside के लिए ई फिफ्टीन हमारी वैल्यू जो थी वो हमने यहाँ से पिक की हुई है। ठीक है दोस्तों, तो हमारे पास जो वैल्यू आ रही है अभी आप जो देख पा रहे हैं शटरिंग के लिए वैल्यू जो दी है वो हमारे पास आएगी स्क्वायर मीटर में। तो दोस्तों शटरिंग के लिए हमारे पास क्या होती है, लेंथ इंटू विड्थ, या फिर आप हाइट ले सकते हैं, तो उनमें से हमने दो ली है और ये हमारे पास स्क्वायर मीटर में आ रही है अभी। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पे आपको सब कुछ समझा दिया है कि आप कैसे इस estimate निकाल सकते हैं एक्सेल पे विथ आपको ड्राइंग उसके साथ में कंडीशन है कि आपको उसकी ड्राइंग बना के रखनी पड़ेगी, जिससे कि आपको यहाँ पे आइडिया रहेगा कि आपने कौन कौन से डायमेंशन दे रखे हैं, उसकी हाइट क्या है, विड्थ क्या है, और कहाँ पे आपने सीसी यूज़ किया, लीन यूज़ की है, आपने यहाँ पे M grade M twenty five use किया है या फिर ग्राउंड लेवल के ऊपर कौन सा ग्रेड यूज़ किया है, आपको वो याद रखना है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आपसे सिर्फ एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, अगर आप कुछ भी एक्सेल से रिलेटेड कुछ भी आपको प्रॉब्लम आ रही है या कुछ समस्याएं हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उन समस्याओं का सॉल्व करने की कोशिश करूँगा और आपके लिए यहाँ पर कुछ ना कुछ एक वीडियो बनाऊँगा जिसमें आपको सारे उसकी जो परेशानियाँ जो प्रॉब्लम है उनको सॉल्व कर पाऊँगा, कोशिश करूँगा करने की। दोस्तों उसके लिए कमेंट करिए अगर आपको कोई अलग से वीडियो चाहिए। दोस्तों देखिए हमारे पास यहाँ पर लास्ट स्टेप है जो कि हमारा है कंजप्शन ऑफ मटेरियल्स। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं सीसी के लिए हमने जो यूज़ किया, जो हमारी क्वांटिटी थी वो देखिए क्वांटिटी हमारे पास है एच ट्वेल्व में। ये देखिए दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये रही एच ट्वेल्व हमारे पास, ये क्वांटिटी यहाँ से हमने पिक कर ली है। उसके अलावा हमारे पास जो एक चार आठ की जो वैल्यू है वो हमारे पास ये रही दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे हमने सारी क्वांटिटी हमने लिख रखी है, क्वांटिटी लिख के उनके यूनिट लिखे हैं और उनको बैक में कन्वर्ट किया है। दोस्तों बैक में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, आपको हमेशा ध्यान रखना है जो आपका क्वांटिटी आएगी सीमेंट के लिए आपने उसमें एक फार्मूला लगाना है, इस वैल्यू को आपने मल्टीप्लाई करना है टू पॉइंट थ्री से। ठीक है दोस्तों, टू पॉइंट थ्री से आप जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे वो आपकी वैल्यू बैग्स में आ जाएगी। तो हमारे पास यहाँ पे आ गए हैं eight point three one six eight bags cement के, जो कि हमने लीन में यूज़ किए हैं एक छः बारह रेशो में, और एक चार के लिए हमने यहाँ पे इकतीस आए हमारे बैग। और brick work में दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने चौदह सीमेंट के बैग यूज़ किए हैं, जो कि हमारे पास टोटल बैग होते हैं फोर्टी फाइव। तो वैसे ही दोस्तों सैंड के लिए आपने जब भी निकालना है, लीन के लिए एक छः बारह के लिए दोस्तों आपने वहाँ पे मल्टीप्लाई करना है आपके टोटल जो आपके पास यहाँ पे क्वांटिटी आ रही है उसको आपने मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन से। ठीक है दोस्तों, ये आपके लिए सीमेंट के लिए सैंड के लिए फार्मूला है। और दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे कुछ चेंजेस हुए हैं। यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को, क्योंकि ये हमारे पास जो है वो brick work के लिए है, जो कि एक छः का हमने रेशियो यूज़ किया गया है। इसमें हमारे पास ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से ही मल्टीप्लाई करनी पड़ती है जो हमारे पास क्वांटिटी होती है। ठीक है दोस्तों, एग्रीगेट के लिए आपको दोस्तों क्या करना है, एग्रीगेट के लिए आपको यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट एट सेवन से मल्टीप्लाई करना है, तो उसकी हमारे पास टोटल वैल्यू ये आती है दोस्तों। और ब्रिक के लिए आप जानते हैं brick work के लिए हमने क्या किया है, जो हमारे पास brick work है हमने एक छः बारह एक छः रेशियो में जो यूज़ किया है वो हमने यूज़ किया है यहाँ पे वैल्यू फाइव हंड्रेड के साथ में। आप दोस्तों आप जानते हैं कि एक क्यूबिक मीटर में हमारे पास पाँच सौ ईंटें आती हैं, तो जो कि हमने यहाँ पे जो हमारे पास क्वांटिटी है उससे हमने फाइव हंड्रेड ब्रिक्स को मल्टीप्लाई कर दिया है, तो जो कि हमारे पास टोटल ब्रिक की क्वांटिटी आई है five thousand six hundred thirty eight. दोस्तों यहाँ पे जो भी मैं ट्रिक बता रहा हूँ वो आपको इसी चैनल पे मिलेंगे, इस चैनल के अलावा आपको ऐसी ट्रिक नहीं मिलेंगी। तो ये आपके लिए देखिए बहुत काम की चीज़ें हैं, आप इस वीडियो को देखिए, लाइक ध्यान से देखिए। यहाँ पे आपको मैं जो जो बीजे वैल्यू बताई है वो आपको इजीली यहाँ पे मल्टीप्लाई करके आपका काम बन जाएगा। आप आसानी से estimate निकाल सकते हैं, किसी भी चीज़ का estimate निकाल सकते हैं। यहाँ पे तो मैंने आपको सिर्फ ये एक नॉर्मल सी और आसान सा एक estimate है जो कि आपको यहाँ पे निकाल के दिखाया है। उसके अलावा मैंने यहाँ पे आपको कंजप्शन ऑफ मटेरियल भी दिखा दिया है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे रह जाएगा एक लास्ट में जो हम यहाँ पे जो वैल्यू ऐड करेंगे जो कि मार्केट वैल्यू है, जो कि अभी यहाँ पे मार्केट में आपको ये चीज़ें इतने इतने की मिलेंगी, एज ए क्यूबिक मीटर मिलेंगी, फीट में क्यूबिक फीट मिलेंगे या नंबर्स में मिलेंगे आपको, या बैग्स में जो आपको मिलेंगी चीज़ें वो यहाँ पे उनके हमने प्राइस बताए हुए हैं। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि आप कैसे इजीली आप अपने घर के लिए जो भी estimate बनाते हैं या फिर आप बाहर प्रोफेशनली काम करते हैं तो उसकी आप टोटल वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं कि आपका कितना खर्चा इस काम पे आएगा और आपको कितने पैसे सेव करके रखने पड़ेंगे।
दोस्तों देखिए हमारे पास यहाँ पर लास्ट अब स्टेप रह गया है जो कि हमारे पास है यहाँ पे एक्चुअल कॉस्ट ऑफ मटेरियल का, जिसके बारे में आपको अभी बता रहा था कि दोस्तों देखिए ये हमारे पास सीमेंट के टोटल बैग्स या टोटल क्वांटिटी है जो कि हम यहाँ पे निकाल चुके हैं ऑलरेडी, जिसको हमने प्लस करके यहाँ पे लिख दिया है। दोस्तों जब हम इसको बैग में हमारे पास ये पैंतालीस बैग्स हैं सीमेंट के, जब हम इसको मार्केट रेट जो कि आजकल मार्केट रेट चला हुआ है, यहाँ पे देखिए दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि तीन सौ अट्ठाईस पे मार्केट रेट है, उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास वैल्यू बनेगी चौदह हज़ार चार सौ इक्यानवे रुपये। ठीक है दोस्तों, वैसे ही जो हमारे पास सैंड की क्वांटिटी है जो कि क्यूबिक मीटर में आई है, और जब उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं बारह सौ के साथ में, क्योंकि दोस्तों देखिए यहाँ पे क्यूबिक मीटर, एक क्यूबिक मीटर हमारे पास बारह सौ रुपये का आ रहा है जो कि सैंड की वैल्यू है, और इसके हिसाब से हमारे पास यहाँ पे पचासी सौ तिरासी रुपये इसका रेट बनता है। सेम हम एग्रीगेट के लिए देखेंगे, एग्रीगेट के हमारे पास जो टोटल क्वांटिटी है दोस्तों वो देखिए यहाँ से है जो हमने पहले निकाली हुई है फार्मूला लगा के, वही हमारी क्यूबिक मीटर में आएगी। और एक क्यूबिक मीटर सैंड की और एग्रीगेट की जो वैल्यू है वो है बारह सौ रुपये, जिसके हिसाब से हमारे पास यहाँ पे छियानवे सौ छब्बीस रुपये हमारी टोटल वैल्यू बनती है। ब्रिक के बारे में दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए हमारे पास five hundred five thousand six hundred thirty eight number of bricks हमारे इस काम में यूज़ होंगी, जो कि हमने यहाँ पे निकाली हुई है इसकी वैल्यू। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे जो इसकी यूनिट है वो नंबर्स में है, और जो अभी मार्केट वैल्यू चल रही है एक ब्रिक की वो है सिक्स पॉइंट फाइव रुपीज़। तो जब हम इससे इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास दोस्तों ये छत्तीस हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये टोटल बनते हैं। तो जो हमने फ्रेम डोर यूज़ किया है दोस्तों, यहाँ पे एक फ्रेम डोर हमने जो यूज़ किया गया है वो उसके जो हमारा यूनिट क्वांटिटी बनते हैं वो ये है जो कि स्क्वायर फीट में है। ठीक है दोस्तों, और इसका जो रेट है वो है one fifty rupees per square feet के हिसाब से, तो ये हमारा बनता है चार हज़ार छत्तीस रुपये। उसके अलावा हमने जो शटरिंग यूज़ की है दोस्तों उसका टोटल हमारे पास बनता है तीन सौ अड़तालीस क्वांटिटी है जो कि क्यूबिक फीट में है। ठीक है, तो एक क्यूबिक फीट की वैल्यू दस रुपये हमारे पास शटरिंग की पड़ती है, जिसके हिसाब से हमारे चौंतीस सौ तिरासी रुपये जो है टोटल क्वांटिटी बनती है पैसों के। और जो जी आई शीट्स हम यूज़ कर रहे हैं दोस्तों वो हमारे पास उसकी टोटल जो वैल्यू है वो ये है हमारे पास।
और दोस्तों जी आई शीट की वैल्यू हम वहाँ पे लिखना भूल गए थे, जो कि हमारे पास ये वैल्यू है एक हज़ार बीस रुपये, और वो हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं एक हज़ार बीस रुपये। तो जब हम इसका टोटल सम करेंगे दोस्तों तो हम यहाँ से ऑटो पे जाएंगे और ऑटो सम पे क्लिक करके इसको सिंपल हम यहाँ से एंटर मार देंगे दोस्तों, तो हमारी वैल्यू ये टोटल वैल्यू हमारी आ जाएगी यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, ये हमारे पास मटेरियल कॉस्ट आ गई है जो कि हमारे पास है seventy eight thousand three hundred ninety rupees. ठीक है दोस्तों, तो ये आज का वीडियो था आपके लिए कि आप एक्सेल पे estimate कैसे बना सकते हैं विथ हेल्प ऑफ ड्राइंग के, जो आपने ड्राइंग अपनी बना रखी होगी। ये मैंने पीडीएफ में ट्राई प्रिपेयर की है, इस ड्राइंग को पीडीएफ में कन्वर्ट किया है। आप चाहें तो अपनी नोटबुक पे इसको ईजिली बना के इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमेशा वैल्यू निकालने से पहले, कभी भी कैलकुलेशन करने से पहले आपको ये ड्राइंग बनाना ज़रूरी है। अगर आप ड्राइंग नहीं बनाएंगे तो आपको बिल्कुल भी इसका आइडिया नहीं होगा कि कैसे आपको यहाँ पे कैलकुलेशन करनी है, क्या विड्थ है, क्या हाइट है। इसमें आपको काफ़ी परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे अपना जो वीडियो है ये ख़त्म करने वाला हूँ। होपफुली आपको इस ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए कि आपको एक्सेल पे कैसे काम करना है या आपको एक्सेल पे काम करना नहीं आता है, तो उसके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और मुझे कहिए कि मैं आपके लिए एक वीडियो बनाऊं, जिससे मैं आपके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा, जिससे आपको कुछ कमांडों के बारे में इसमें बता दूंगा कि आपको कैसे कमांड यूज़ करनी है, आपको ऑटो सम कैसे करना है, आपको मल्टीप्लिकेशन कैसे करनी है, कैसे आपको ये चीज़ें लिखनी है, इनसे क्या होता है क्या नहीं होता है, इसके बारे में आप कमेंट करिए। मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो आने वाले दिनों में बना के लाऊंगा। दोस्तों ये जो हमने वीडियो बनाया यहाँ पे कैरेज नहीं था, तो इसलिए हमने इसमें कैरेज नहीं डाला है। नेक्स्ट वीडियो जो मैं आपके लिए बनाऊंगा उसमें मैं आपके लिए कैरेज भी डालूंगा और कैरेज की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं वो भी आपको बताऊंगा। तो तब के लिए दोस्तों गुड बाय। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली कोई भी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, thank you.